नमस्कार दोस्तों। दोस्तों initial stage of house lifting मतलब क्या, आप लोगों ने तो अभी तक बहुत सारे वीडियो देखे होंगे जहाँ पे कि भाई जैक लगा देने के बाद, चैनल लगा देने के बाद HOUSE LIFTING वाला दिखाया होगा। लेकिन आज जो है मैं आपको इनिशियल मतलब कि HOUSE LIFTING से पहले, मतलब HOUSE LIFTING के दरमियान में पहला स्टेज क्या है उसी के बारे में बताऊंगा, कैसे जो है जैक लगाया जाता है। तो चलते हैं और एक एक करके हम देखते हैं। तो उससे पहले आपको बता दूं कि HOUSE LIFTING का वर्क अगर आपको करवाना है तो ये आपको जो कंपनी है MMJA HOUSE LIFTING, इनसे आप करवा सकते हैं। इनका अभी रांची में 4 से 5 प्रोजेक्ट रनिंग चल रहा है। ऐसे तो इनका सर्विस ऑल ओवर इंडिया है, लेकिन अगर आपको रांची में करवाना चाहते हैं तो रांची में अवेलेबल है। आप यहाँ से कॉन्टैक्ट डिटेल जो है आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इनसे संपर्क करें तो आपको जो है अगर HOUSE LIFTING करवाना हो, जैसे HOUSE LIFTING जनरली कैसे, जनरली क्या होता है कि पानी की समस्या को लेकर के हम चलते हैं और डायरेक्ट वीडियो दिखाते हैं कि भाई क्या प्रॉब्लम के वजह से जो है HOUSE LIFTING का काम किया जा रहा है। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो घर है, इसी घर को ऐसे 2 मंजिला घर है, 3 मंजिला दिख रहा है, लेकिन साम फ्रंट साइड में 3 मंजिला है, लेकिन बैक साइड में 2 मंजिला घर है। इसी घर को हमें जो है LIFTING करना है। और LIFTING के लिए मैंने आपको बताया कि हमारे सोनू जी इनका जो है डायरेक्टर हैं, उनसे आप संपर्क से, इनका नंबर भी जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब यहाँ पर देखिएगा कि इस एरिया में देखिए कि भाई जब बारिश होता है, बारिश के वजह से जल जमाव की समस्या आती है। पानी फिर क्या होता है कि भाई वो घर के ग्राउंड फ्लोर में घुसना शुरू हो जाता है। तो इसी चीज़ से, से बचने के लिए अब इस पूरे घर को जो है LIFTING का काम किया जाएगा। तो अब यहाँ पर करना क्या है, तो हम आपको इनिशियल स्टेज भी दिखाएंगे कि भाई इसका प्रोसेस क्या है और कैसे जो है जैक लगाया जाता है। अब देखिए ये हो गया आपका रोड लेवल। रोड लेवल से भी जो है डेप्थ है आपका ये घर का ग्राउंड लेवल। इसी वजह से जो है इसको LIFTING की ज़रूरत पड़ी। देखिए अब पानी से बचने के लिए फ्रंट साइड में भलो ही इन्होंने जो है हाइट करके पीसीसी कर दिया, लेकिन देखिए कि भाई ये पूरा इसका जो कैंटिलीवर जो 7 फीट में होना चाहिए 5 फीट में से भी नीचे है। मतलब ये कि तीन ढाई दो फीट जो है इस लेवल से, रोड लेवल से डेप्थ में आ गया, क्योंकि भाई कि सरकार जो है धीरे धीरे जो है क्या करता है, रोड का लेवल बढ़ाते जाता है। ये हो गया कंपनी का बैनर और यहीं से जो है आप कॉन्टैक्ट डिटेल भी आप देख सकते हैं। हम चलेंगे अब धीरे धीरे अंदर और देखेंगे कि भाई पहला स्टेज क्या है। जैसा कि आप यहाँ पे ये भी देख रहे हैं कि आपका होगा चैनल, इसी चैनल को जैक के ऊपर रखा जाता है।
अब जैसे ये लगभग आपका तीन से चार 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 फीट का चैनल है, कहीं दो फीट का चैनल है। अब इसको कैसे लगाना है, लगाने का तरीका हम चलेंगे और बताएंगे। तो उससे पहले यहाँ देखिए फ्रंट साइड में भी जो है, जैसे रोड रोड लेवल है, रोड लेवल से भी डेप्थ आपका जो है दो फीट नीचे इसका जो ग्राउंड लेवल है। अब यहाँ से मेन इंट्रेंस है, इंट्रेंस से चलेंगे और देखते हैं कि देखिए ये पूरा डेप्थ है, दो फीट डेप्थ है। यहाँ सीढ़ी हो गया आपका और यहाँ पे जो है जो है जैक लगाने का जो है काम किया जा रहा है। ठीक है, आप डेप्थ देख लिए। अब इसका प्रोसेस क्या है, थोड़ा इसको ध्यान से देखिएगा थोड़ा सा। सबसे पहले आपको फ्लोर जो है, फ्लोर को पूरा तोड़ना पड़ेगा, ठीक है, गड्ढा करना पड़ेगा और एक ही बार में जैक नहीं लगाना, याद रहना चाहिए। कम मिनिमम चार फीट पहले तोड़िए, मतलब कि पहले जो है चार फीट तोड़ने शुरू करने से पहले एक फीट तोड़ेंगे, फिर उसके नीचे जो एक लेवल में जो है जैक लगाना है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। फिर उसके बाद फिर आपको जो है ऐसे करते करते जो है मतलब कि चार फीट तक में तोड़ना है। तो सबसे पहला स्टेप आता है जैक लगाना, मतलब फ्लोरिंग को तोड़। जैसे ये आपका फ्लोर लेवल था, फ्लोर लेवल से आपको थोड़ा सा नीचे जो है और जाना है, गड्ढा करना है, वहाँ से जो है ब्रिक जो अगर टाई बीम पे है, क्योंकि टाई टाई बीम पे अगर है तो टाई बीम के से नीचे तोड़िए, लेकिन अगर जो है टाई बीम के ऊपर है यानी तो लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर है तो वहाँ पे जो है और आसान आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो है ओनली जो है जैक में फ्लोर लेवल से ऊपर लेके जाना है। तो अब यहाँ पे जैसे देख रहे हैं कि भाई स्टेप बाय स्टेप जो है, जैसे कि मैंने फ्रंट से देखा एक, एक डोर यहाँ भी था, उसका लेवल इसका लेवल देखिए थोड़ा डिफरेंस है। और एक और सेफ्टी पर्पस के लिए जहाँ जहाँ विंडो है वहाँ पे आपको कम से कम पूरा जो है ब्रिक वर्क कर देना, चाहे विंडो हो चाहे अलमारी हो, ये सब जगह ब्रिक वर्क कर दीजिए भाई, जिससे कि भाई क्रैक ना आए। आप यहाँ पे देख भी रहे हैं ये एरिया आपका पूरा ब्रिक वर्क करके पूरा बंद कर दिया जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे जैसे जैक लगा हुआ है। अब इसको जो है स्टेप बाय स्टेप फ्लोरिंग तोड़ दिए। फ्लोरिंग तोड़ने के बाद जो है देखिए ध्यान रखिए, फ्लोर आप तोड़ेंगे तो आपको क्लीनिंग का भी ध्यान रखना। जैसे यहाँ पूरा हर जगह जैक जब लग जाएगा तो मतलब तब आपको जो पूरा जितने भी ब्रिक है उसको क्लीन कर देना। ऐसा ना कि मतलब कि भाई कि डस्ट का उसमें नीचे रहे तो फिर आपको वर्क एग्जीक्यूशन करने में जो दिक्कतें आएगी। तो यहाँ पे ये हो गया। तो अब हम बात करते हैं कि भाई कि, कि इस पूरा जितना जितना एरिया आपका घर है, जो कुछ भी एरिया कांटेक्ट नहीं रहना चाहिए ज़मीन से, चाहे वो डोर हो, चाहे कोई भी वाल हो, चाहे साइड वाल हो, चाहे कोई भी वाल अगर किसी बाउंड्री से कनेक्ट है तो उसको भी जो चाहे बीम से वो कनेक्ट है तो उसको हमें जो है रिमूव करके एक अलग इंडिविजुअल कर लेना। मतलब ये कहने का हो गया कि सब जब जैक लगाना शुरू करेंगे तो उस समय हमें ये ध्यान देना है कि जितने भी एरिया आपका आ रहा है, चाहे आपका वो फ्लोर से हो, चाहे आपका बाउंड्री वाल से हो, जैसे यहाँ पे इस एरिया में जब फ्लोर फ्लोर से है तो इस एरिया को भी जो है कनेक्शन पूरे क्षेत्र से अलग कर देना है, चिपिंग नीचे जो है चिपिंग करके। इस समय में देखिए इसमें एक दो परेशानी आपको आ सकता है कि पहला है कि प्लम्बिंग का, का कुछ वर्क इशू रहेगा और कुछ वर्क जो आपका जो है इलेक्ट्रिक का भी रहेगा। तो इलेक्ट्रिक का इशू तो नहीं आना चाहिए क्योंकि वो जब पूरा कंसील वायरिंग के थ्रू जाता है। अगर फ्लोर में वायरिंग किए तब तो और प्रॉब्लम हो सकता है आपको। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भाई कि ये फ्लोर है, ये फ्लोर हाइट और फ्लोर कम है, तो उससे जो है आपको जो है कॉन्टेक्ट हटा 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 देना है। और साथ ही अगर आपका कैंटिलीवर जो है निकला हुआ है, अगर कैंटिलीवर बीम में भी जो है आप जो है ब्रिक वर्क करके जो है उसमें जो है जैक लगा देना है, ठीक है। और एक एक करके जितने भी एरिया आपको मिल रहा है सब एरिया को, हाँ प्लम्बिंग वर्क इशू आएगा तो कोशिश कीजिए कि प्लम्बिंग का जो टेम्प्रोरीज है कुछ अलग सा बंदोबस्त कर लीजिए आप, या नहीं तो हाँ ये वर्क जो है याद रहे कि भाई बरसात के समय बिल्कुल ना करे उतना, बरसात के समय में और परेशानी आपका हो सकता है। कोशिश हमेशा यही करें कि जैसे कि अभी हो गया आपका अक्टूबर नवंबर, ये महीना में अगर आप शुरू करते हैं तो उतना समस्या नहीं आएगा, ठीक है। क्योंकि बारिश, क्योंकि अगर बारिश होगा, जैसे हम जनरली क्या होता है कि बरसात के मौसम में जो है ज़्यादातर जो है कंस्ट्रक्शन वर्क में प्रॉब्लम होता है। यहाँ पे ये है कि भाई घर तो बन गया, लेकिन क्या है कि बरसात में अगर आप शुरू करेंगे तो हो सकता है कि थोड़ा सा जो है पानी ज़्यादा अगर अंदर घुस जाएगा तो कोलैप्स होने की ज़्यादा चांस होती है, इसलिए बरसात में अवॉइड करें। जन आपका जो है अक्टूबर से लेकर के जून तक जो है इस चीज़ को आप ले सकते हैं, लेकिन बरसात में भी कर सकते हैं अगर आपका प्रॉपर तरीके से कैंटिलीवर है, पानी अगर आपका अंदर नहीं आता है तब। यहाँ पे देख रहे हैं कि भाई कि जैक जो है लगा दिया गया है और ये एरिया भी जो है हटेगा, और <clears throat> तो इस सब चीज़ को हमें जो है ध्यान लेकर के चलना है, क्योंकि क्या और हाँ मैंने क्या बताया, डोर को भी और विंडो को तो आप पूरी अच्छी तरीके से हटा ही दीजिए, ठीक है। और उसमें अब ये ना रखे भाई कि, कि हाँ नीचे का फ्लोर टूट रहा है तो मेरा टाइल्स बर्बाद हो जाएगा, तो उस सब चीज़ को आपको अवॉइड करके चलना पड़ेगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख ही रहे हैं कि टाइल भी टूटेगा, जहाँ ग्रेनाइट लगा वो भी टूटेगा, तो सब कुछ को तोड़ के तब जा कर के ऊपर, मतलब कि ये तो टूटेगा, नीचे का फ्लोर नहीं तो समझिएगा पूरे तरीके से जो है बर्बाद ही हो जाएगा। नीचे फिर से जो है फ्लोरिंग का वर्क, चाहे टाइल जो भी है वर्क, आपको जो है जब ये house lifting ऊपर उठ जाएगा तो उस समय आपको करना हो पड़ेगा।
तो ये हो गया। तो हमें सब कुछ का ध्यान में लेकर चलना है कि भाई किस हिसाब से जो है एक प्रोसेस। तो ये जैसे अभी देखिए अभी बस जैक लगाया गया, जैक तो फिटिंग इट्स ओके, और इसके बाद क्या आता है कि भाई दो दो चार चार जैक को खोल करके उसके नीचे जो है चैनल लगाया जाएगा, जो कि जैक जो है चैनल पे ही रहेगा। ये भी ध्यान देना, ओनली जैक लगा देने से नहीं हुआ, क्योंकि भाई जैक मतलब कि एक तरह से देखिए चैनल जो है आपका टाई बीम के तरह, मतलब कि पूरा घर का जो भार उस जैक पे आएगा और जैक एक दूसरे सॉरी चैनल पे आएगा, चैनल एक दूसरे से वेल्डिंग भी होगा, ठीक है। ये सब चीज़ जो है ध्यान में रख के आगे ऊपर हमें हमें चलना है। तो ये एक प्रोसेस है, जैसा कि आप यहाँ देखिए कि और सब सारा कॉन्टैक्ट, चाहे वो ग्रिल हो चाहे कुछ भी हो, सब कॉन्टैक्ट जो फ्लोर से है उसको रिमूव करने के बाद ही जो है जैक को घुमाना है। ये भी ध्यान देना, कहीं ऐसा ना हो कहीं कॉन्टैक्ट लगा हुआ है, चाहे फ्लोरिंग से हो चाहे कॉलम से हो। देखिए ये यहाँ पे एक चीज़ यहाँ बेनिफिट ये है कि ये भाई ये लोड बियरिंग स्ट्रक्चर है, इसमें कोई भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। ज़्यादातर फ्रेम स्ट्रक्चर में इस तरह का समस्या आता है कि भाई कॉलम को तोड़ना काटना पड़ता है, फिर उसके बाद कॉलम को सरिया को वेल्डिंग करना पड़ता है, तब जाके इस तरह का होता है। लेकिन यहाँ पे इस तरह का कोई इशू नहीं है, लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर है, कॉलम नहीं है, ना ही फाउंडेशन यहाँ पे है, बस जो है आपका जो है ये हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं कुछ चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये आपका जो है पंद्रह इंच प्लस जो है आप वाल कीजिए जिस सेफ्टी पर्पज़ से, और ये जो है आपका सारा सिस्टम है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये कैंटिलीवर इसका निकला था प्रोजेक्शन स्लैब, लेकिन क्या है कि भाई कि आगे का रोड उठने की वजह से इन्होंने जो है आगे फ्लोरिंग कर दिया, लेकिन इससे जो दो फीट और डेप्थ में घर है इनका, ठीक है। तो यही एक इशू आया था जिसके वजह से इन्हें जो है HOUSE LIFTING करने की ज़रूरत पड़ी। देखिए हमारा घुटना तक प्लस आ रहा लगभग डेढ़ से दो फीट आपको मान सकते हैं इसको, और इतना जो है ये जो है उस लेवल से पाँच फीट ऊपर उठेगा ये घर। इसका भी हम जो है पूरा कवर करके दिखाऊंगा भाई कैसे क्या स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मैं आपको दिखाते रहूँगा। और ज़रूर से ज़रूर जो है मेरे इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और ऐसे ही, ही वीडियो को। और से, ये जो है मैं आपको बता दूं फिर से MMJA House Lifting इनका सर्विस ऑल ओवर इंडिया में है। एट प्रेजेंट ये रांची का प्रोजेक्ट है, रांची में ये घर HOUSE LIFTING काम चल रहा है। रांची में अगर किन्हीं को करवाना है तो ज़रूर इनसे जो है आप संपर्क कर सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इतना ही था और HOUSE LIFTING को लेकर के। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको बहुत सारी चीज़ जानकारी मिली होगी। और अगर ये वीडियो आपको पसंद है ज़रूर उसको जो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ख़ास करके हमारे चैनलवा को सब्सक्राइब कर दीजिए। और नीचे एक जैसे हमारे चैनल सब्सक्राइब करेंगे ना, उसके बगल में बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट बस ये तक जब जब सिविल ENGINEERING पर कोई नया वीडियो आपके लाएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन में दिखेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।